तो हाँ तो यार गाई जाजी रहें आपके लिए एक और नई धमा केदार वीडियो लेकर तो दोस्तो आज की वीडियो मैं आपको सबसे सस्ता 4 channel Emily Fair दिखाँगा तो दोस्तो आज है हमारे फाज बल्टेक का 4 channel Emily Fair तो दोस्तो आज की वीडियो मैं हम इसकी unboxing करेंगे आज की वीडियो में आपको इसका पूरा रिवियू दूँगा और दोस्तो आज की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा ये कितने सब वोफर और कितने स्पिकर चला सकता है और आज की वीडियो में दोस्तो आपको मैं ये भी बताने वाला हूँ किसकी offline market में क्या प्राइज है और online market में इसका क्या प्राइज है तो दोस्तो वीडियो आज की बहुत ही जादा interesting होने वाली है किरपय करके दोस्तो आप वीडियो को पूरा देखें और दोस्तो जो नए लोग है वो चैनल को subscribe कर लें और side में लगे bell icon को प्रेस कर दें तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरूप करते हैं तो सबसे पहले हैं दोस्तो हमारे पास यह amplifier का box और यहाँ पर लिखा हुआ है bultec और यहाँ पर है moving style और दोस्तो यह है इसका model number 41-61 amp 2022 की इसकी series है और यहाँ पर लिखा हुआ है 4 channel MOSFET power amplifier 2020 की series है यहाँ पर लिखा हुआ है B18 और यहाँ पर हमारा एक amplifier बना हुआ है और दोस्तो यह है इसका serial number और यह दोस्तो दो color में आता है black और red दो color इसके दोस्तों हमारे पास यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं और यहाँ पर इसके feature दिखाए गए है अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो bridge wall हमारा amplifier है और stereo और bridge और mono सारे mode इसमें हमें देखने के लिए मिल जाते हैं अगर मैं आपसे यहाँ पर super bass की बात करता हूँ तो G-rediver से 12 dB तक हमें देखने के लिए मिल जाता है और 45 Hz की frequency है अगर मैं आपसे यहाँ पर supply की बात करता हूँ तो most rate supply का यहाँ पर इस्तमाल किया गया है और वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ आपसे RMS power की तो हमारा 60 Watt per channel RMS यह amplifier देता है और यहाँ पर दिखाया गया है class AV amplifier है हमारा 4 channel amplifier है और terminal हमें देखने के लिए मिल जाते है और 25 amp करके 2 fuse हमें देखने के लिए मिल जाते है तो चलिए दोस्तो अब चलते हैं इसकी back side पर तो जैसे कि आप इसकी back side देख पारे हो और यहाँ पर इन्होंने black color का amplifier दिखाया है बाती सारी space application सभी कुछ same है तो चलिए दोस्तो ज़्यादा time नावेस्ट पर दूँ है जल्दी से मैं आपको इसकोन box करके दिखा देता हूँ तो यह देखी दोस्तो इधर की तब से हमारा box खुलता है तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर open कर लेता हूँ तो यह देखी दोस्तो यह है हमारा amplifier और सबसे पहले दोस्तो हमें यहाँ पर दो fuse देखने के लिए मिल जाते हैं और यहाँ पर कुछ screw दिखाए गया है इसके mount करने के लिए चलिए दोस्तो इसको भी मैं यहाँ पर side में रख दे रहा हूँ तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तो हम इसके warranty card की तो दोस्तो यह है इसका warranty card चलिए दोस्तो इसको भी मैं यहाँ पर side में रख दे रहा हूँ और दोस्तो यह है इसका user manual दोस्तो कोई भी item अगर आप खरीते हो इसकी specification की बात करता हूँ तो यह देखे दोस्तों यहाँ पर इन्हों ने इसकी specification दिखाई गई है अगर मैं आपसे power out put की बात करता हूँ तो 60 watt per channel हमें यह RMS देता है और TDI है इसका 1% अगर मैं यहाँ पर frequency response की बात करता हूँ तो 20 Hz से 20 kHz तक की frequency हमें देखने के लिए मिल जाती है और अब बात करता हूँ मैं आपसे signal to noise radio की तो 90 dB हमें देखने के लिए मिल जाता है अगर मैं आपसे sensitivity की बात करता हूँ तो 0.15 से 8 volt हमें देखने के लिए मिल जाता है चलिए दोस्तो इसको मैं side में रख दे रहा हूँ तो देखिए दोस्तो यह है हमारा amplifier अगर मैं आपसे देखने में बताऊँ तो देखने में तो दोस्तो काफी good looking amplifier दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले बात करूँँ है दोस्तो मैं इसके friend की तो यहाँ पर हमें world tech की branding देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर move in style लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है BAT और यहाँ पर लिखा हुआ है 2500W max power output दोस्तो 2500W peak power है इसकी और यहाँ पर इसका model number दिखाए गया है WT 416A M 2022 की series है 4 channel most great power amplifier अगर दोस्तों मैं इसकी changes की बात करता हूँ देखे दोस्तों इसकी काफी heavy यहाँ पर changes देखने के लिए मिल जाती है और दोस्तों जैसे कि आप यह line देख पा रहे हैं इनको मैं feel कर पा रहा हूँ और दोस्तों company ने इसका जो changes है जो body है कुछ इस तरह से बनाई है जो इसकी body है दोस्तों पूरी ही यह hitsing का काम करती है जिसका फायदा दोस्तों हमें देखने के लिए यह मिल जाता है जल्दी सा हमारा amplifier हीट नहीं होगा जल्दी से खराब नहीं होगा तो दोस्तों आगे से तो देखने में कुछ इस तरह सा लगता है तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम साइड में तो सबस्तर पहले बात करेंगा दोस्तों हमें अपने channel 1 और 2 की हमें यहाँ पर एक crossover देखने के लिए मिल जाता है इसको आप HP-Up, Full या फिर LP-Up पर भी रख सकते हो और यहाँ पर हमें एक HP-Up की नोब देखने के लिए मिल जाती है जिसकी frequency 32-3KHz तक जाती है और यहाँ पर हमें LP-Up की नोब देखने के लिए मिल जाती है इसकी frequency 32-3KHz तक जाती है और यह दोस्तो channel 1 और 2 की gain है और यहाँ पर हमें input socket देखने के लिए मिल जाते है 4 यहाँ पर input socket दिखाये गए है और आप बात करता हूँ channel 3 और 4 की सबसे पहले हमें यहाँ पर gain देखने के लिए मिल जाते है और यहाँ पर इसका base boost दिखाये गया है इस node को आप 0db या 6db या 12db पर भी कर सकते हो अपने हिसाब से जैसे आपको base ठीक लगे वैसे आप इसकी setting कर सकते हो यहाँ पर हमें lpf की node देखने के लिए मिल जाती है इसको भी आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हो और यह इसका crossover दिखाया गया है जैसे कि आप देख भी पा रहे हो lpf, full और hpf और देखे दोस्तो इस एम डिफेर की एक खास बात और मैं आपको बता दूँ देखे दोस्तो यहाँ पर हमें channel 3 और 4 और channel 1 और 2 में दोनों में ही हमें यहाँ पर crossover देखने के लिए मिल जाता है दोनों ही channel को हम lpf, full या फिर hpf पर रख सकते हैं दोस्तो इसका फायदा हमें देखने के लिए यह मिल जाता है दोस्तो जब हम अपने door के speaker चलाते हैं तो उनको हम full बेना रखके hpf भी रख सकते हैं इससे आपकी जो car के hpkर हैं उसकी अच्छी sound आपको देखने के लिए मिलेगी तो चलिए दोस्तो आप चलते हैं हम अपनी side में तो side में दोस्तो जैसे की आप देख भी पा रहे हैं सबसे पहले बात करेंगे दोस्तो हम अपने power के terminal की तो सबसे पहले दोस्तो हमें यहाँ पर एक heavy socket देखने के लिए मिल जाता है इसका फायदा दोस्तो हमें यह देखने के लिए मिल जाता है इसमें हम heavy wire का भी इस्तमाल कर सकते हैं और सबसे पहले हमें यहाँ पर ground का देखने के लिए मिल जाता है ये amplifier हमारे कितने speaker और कितने सब्वोफर एक साथ चला सकता है तो चाहे तो दोस्तो आप सबसे पहले इस पर 4 speaker चला सकते हो एक साथ speaker का size आपके पास कोई भी हो सकता है 6V और 699V तो जैसे कि आप देख पारे हो एक speaker यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ चाहे तो आप इस पर 4 speaker एक साथ चला सकते हो तो दोस्तो आप बात करता हूँ मैं आप से subwoofer की देखे दोस्तो आप इस amplifier पर single coil कोई भी subwoofer चला सकते हो चाहे आपके पास Sony का subwoofer हो या फिर JBL लगा हो या फिर Pioneer का एक subwoofer और 2 speaker आप इस पर easily चला सकते हो कोई problem आपको देखने के लिए नहीं मिलगी तो चलिए दोस्तो आप चलते हैं हम इसकी back side में तो जैसे कि दोस्तो आप इसकी back side देख पा रहे हैं यहाँ पर हमें 4 जगा कुछ hole देखने के लिए मिल जाता है इसका फायदा दोस्तों हमें यह देखने के लिए मिल जाता है जो इसकी गरम एर है वो भार आती है और जो ठंडी एर है वो अंदर जाती है जिससे दोस्तों जो हमारा amplifier है जल्दी से हीट नहीं होता और जल्दी से खराब नहीं होता और यहाँ पर हमें एक serial number देखने के लिए मिल जाता है तो अब बात करते हैं दोस्तों यह amplifier किन लोगों के लिए सही है देखिए दोस्तों जिन लोगों पाद छोटी कार है जो दोस्तों अपनी base tube और दो speaker amplifier पर चलाना चाते हैं दोस्तों वो इस amplifier को ले सकते हैं और दोस्तों जो लोग अपने door के 4 speaker amplifier पर चलाना चाते हैं वो भी इसको खरीच सकते हैं और दोस्तों अगर आप इस amplifier की performance वीडियो देखना चाते हो तो वो भी आपको मुझे comment कर देना है नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए इसकी performance पर बना दूँगा और इससे पहले दोस्तों मैंने एक Worldtech के 4 channel amplifier की unboxing की दी और Sony के amplifier की unboxing भी दी दोनों वीडियो का link आपको इसका रस्तन में देखने के लिए मिल जाएगा चाहे तो आप उन वीडियो को भी जाकर देख सकते हो तो दोस्तों अब बात करते हैं हम इसके price की देखे दोस्तों आज ये मैं वीडियो बना रहा हूँ आज है 8 अगस्त 2022 आज के समय में इसका जो price है वो है यहां पर 32 रुपए देखे दोस्तों बाद में इसका rate घटे भी सकता है और बढ़ भी सकता है बाद के लिए मैं कुछ नहीं कर सकता आज के समय में इसका rate है 32 रुपए और अगर दोस्तों आप इस amplifier को online खरीदना चाते हो इस amplifier को खरीदना चाते हो या फिर इस से heavy amplifier को खरीदना चाते हो तो online खरीदने का link मैंने description में दिया है और अगर दोस्तो कोई भाई इस amplifier को मुझसे खरीदना चाते हो तो description मेरा WhatsApp नमबर भी दिया गया है चाहे तो आप मुझसे भी contact कर सकते हो तो दोस्तो ये amplifier आपको कैसा लगा है ये आपको comment करके बताना है और दोस्तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है ये भी आपको comment करके बताना है तो इसी के साथ दोस्तो जो लोग चैनल पे नहीं है चैनल को subscribe कर लें और side में लेगे bell icon को press कर दें ताकि इस तरह के knowledge वाली वीडियो जब भी मैं upload करूँ उस channel vacation में आपको सबसे पहले और सबसे पहले दोस्तो आप वीडियो को देख पाएं